दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने ही YouTube channel the DM of villege पर। आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आपको दस हजार का जुर्माना देना पड़ सकता है। अगर पैन कार्ड है तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी कैसे बचेंगे दस हजार जुर्माना देने से और आपका पैन कार्ड भी खराब हो सकता है। आज की वीडियो में पूरी जानकारी देंगे, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप देख सकें आने वाली कल की वीडियो सबसे पहले। फिलहाल वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो फिर दस हज़ार रुपये की पेनाल्टी देने के लिए तैयार रहें। अगर आपने 30 जून से पहले अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं किया तो आपको दस हज़ार का जुर्माना पड़ सकता है और आपका पैन कार्ड भी रद्द कर दे कर दिया जाएगा। पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की आखिरी तारीख 30 जून है। जी हाँ, 30 जून से पहले अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करा सकते हैं। अगर आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है तो आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। मैं उन लोगों को बता रहा हूं जिनका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं है, वह 30 जून से पहले अपना पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक करा लें, नहीं तो आपको दस हज़ार रुपये की पेनाल्टी देनी पड़ सकती है। पहले इसकी 31 तारीख थी लास्ट डेट, लेकिन कोरोना वायरस की वजह को देखते हुए, कोरोना वायरस को देखते हुए 31 मार्च से अब इसे 30 जून कर दिया है। जी हाँ, अगर आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो 30 जून से पहले अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करा लीजिए, ये जरूरी काम है। दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। कोई दिक्कत परेशानी है तो आप हमें कमेंट करें। कोरोना हारेगा, इंडिया जीतेगा।